नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel prithak classes में। आज हम पढ़ने जा रहे हैं बहुत ही शानदार टॉपिक के बारे में, वो है इंडक्टर के बारे में। इंडक्टर क्या है, इंडक्टर कितने प्रकार के हैं, इंडक्टर का फॉर्मूला क्या है और इंडक्टर को श्रेणी समांतर क्रम में किस प्रकार से संयोजित किया जाता है। तो हम चालू करते हैं कि इंडक्टर किस प्रकार से कार्य करता है। इंडक्टर मान लीजिए ये एक कुंडली है, मान लीजिए ये एक कुंडली है और इसमें से हम क्या कर रहे हैं, धारा का प्रवाह करा रहे हैं यहां से। तो हम इसको किस प्रकार से परिभाषित करेंगे कि यह एक प्रकार का अवयव है, यह एक प्रकार का अवयव है जिसमें से विद्युत धारा का प्रवाह कराने पर यहां चुंबकीय क्षेत्र के रूप में यहां क्या होता है, ऊर्जा का भंडारण होता है, जिसे क्या बोलते हैं, इंडक्टर बोलते हैं। तो इसकी परिभाषा लिख लीजिए कि यह एक प्रकार का क्या है, यह अवयव है जिसमें से विद्युत धारा का प्रवाह कराने पर इसमें चुंबकीय क्षेत्र के रूप में ऊर्जा का भंडारण होता है। क्या बोलते हैं उसे, इंडक्टर या कुंडली या चौक बोलते हैं इसे, जिसमें विद्युत धारा का प्रवाह कराने पर चुंबकीय क्षेत्र, यह बात ध्यान रखनी होगी, चुंबकीय क्षेत्र के रूप में ऊर्जा का भंडारण होता है, जो हमें यहां दिखाई दे रहा है। चुंबकीय क्षेत्र के रूप में यहां क्या हो रहा है, ऊर्जा का भंडारण होता है। यह क्या है, यह है इंडक्टर। अब हमारे पास एक और शब्द आता है, वो आता है इंडक्टेंस। हमारे पास एक और शब्द आता है इंडक्टेंस। ये क्या है, ये है प्रेरक। अब हमारे पास जो शब्द आ रहा है वो आ रहा है प्रेरकत्व है। तो अब हम पढ़ेंगे इंडक्टेंस के बारे में, प्रेरकत्व।
ठीक है साथियों, जब किसी एसी परिपथ में इंडक्टेंस क्या है, यह एक प्रकार का एसी परिपथ का गुण है जो विद्युत धारा में होने वाले परिवर्तनों का क्या करता है, विरोध करता है। इंडक्टेंस, इसकी परिभाषा लिख लीजिए, यह एक प्रकार का एसी परिपथों का का गुण है जो करता क्या है, जो विद्युत धारा में होने वाले जो मान में जो परिवर्तन होता है उसका विरोध करता है। तो परिपथों का गुण है जो धारा के मान में होने वाले परिवर्तनों का क्या करता है, विरोध करता है। परिवर्तनों का विरोध करता है। क्या कहलाता है, इंडक्टेंस कहलाता है। इससे पहले हमने इंडक्टर के बारे में पढ़ा था। साथियों जो इंडक्टेंस है इसका मात्रक क्या होगा, इंडक्टेंस का मात्रक हेनरी होता है। इंडक्टेंस का मात्रक हेनरी होता है। इस बात का हमें ध्यान रखना होगा। तो हमने क्या पढ़ा है, इसके बारे में पढ़ा है। अब क्या करेंगे, सबसे महत्वपूर्ण बात यह ध्यान रखनी होगी इंडक्टर या चौक या कुंडली में कि यह एसी पर ही कार्य करता है, डीसी के लिए यह किसी प्रकार से उपयोगी नहीं है। यह एसी परिपथों के लिए के लिए ही उपयोगी है। डीसी परिपथों के लिए इंडक्टर का कोई कार्य नहीं है, कोई उपयोग नहीं है। तो इस बात का हमें क्या रखना है, ध्यान रखना है कि इंडक्टर का किस प्रकार से कार्य है। अब हम क्या करेंगे कि जो हम, हमने पढ़ा है इंडक्टेंस, इंडक्टेंस कितने प्रकार के होते हैं, तो इनके बारे में पढ़ते हैं कि इंडक्टेंस के प्रकार, इंडक्टेंस के प्रकार के बारे में पढ़ना है हमें। साथियों इंडक्टेंस है वो तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के, इस प्रकार से लिख लीजिए इन्हें। पहला है वायु क्रोड द्वारा, दूसरा है फेराइट द्वारा, फेराइट क्रोड द्वारा, और तीसरा लोहे क्रोड द्वारा।
ठीक है साथियों, जो वायु वायु क्रोड द्वारा जो इंडक्टर का जो कार्य होता है वायु क्रोड में, इसमें किसी भी प्रकार की क्रोड का उपयोग नहीं किया जाता है। तो ये ध्यान रखना होगा, इसमें किसी भी प्रकार की क्रोड का प्रयोग नहीं होता है। ठीक है साथियों, अब क्या होता है कि जो फेराइट क्रोड है इसमें किसका प्रयोग होता है? जो फेराइट क्रोड है इसमें लोहा तथा तांबा की क्रोड का प्रयोग होता है। तो इसमें क्या होता है, लोहा प्लस तांबा की क्रोड का प्रयोग होता है। ठीक है साथियों, लोहा क्रोड इसमें किस क्रोड का उपयोग होता है? नरम लोहा का। जो लोहा क्रोड है इसमें किसका प्रयोग होता है? नरम लोहा का इसमें प्रयोग होता है। तो ठीक है साथियों, ये बात आपको ध्यान में आई होगी। जो वायु क्रोड इसका उपयोग कि, किसमें होता है? रेडियो उपयोग किसमें होता है? रेडियो तथा फ्रीक्वेंसी एम्प्लीफि फ्रीक्वेंसी एम्प्लीफिकेशन में। ये बात हमें ध्यान रखनी होगी। अब हमारे पास है फेराइट, इसका उपयोग कहां होता है? जो फेराइट है इसका उपयोग कहां होता है? इसका उपयोग ट्रांसमीटर ट्रांसमीटर व रिसीवर में होता है। ठीक है साथियों, और लोह क्रोड जो होता है इसकी सबसे बड़ी बात है कि इंडक्टेंस का मान सबसे अधिक कहां होता है? लोह क्रोड में होता है। तो इसमें क्या हमें नोट करना है, इस इसमें लोह क्रोड में जो इंडक्टेंस का मान सबसे अधिक किसमें होता है? लोह क्रोड में इंडक्टेंस का मान सबसे अधिक होता है। तो साथियों ये तीनों इसके बारे में आपको पता चल गया होगा कि किस प्रकार से कार्य करते हैं, किस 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 प्रकार की क्रोड का उपयोग किया जाता है और किसका किसका इसमें उपयोग किया जाता है, कितने प्रकार के होते हैं, यह आपको मैंने बताया है। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे जो इंडक्टेंस है इसके फॉर्मूले के बारे में कि इसका जो फॉर्मूला है वो किस प्रकार से ज्ञात होता है। तो ठीक है साथियों, हम इसके फॉर्मूले के बारे में पढ़ेंगे। अब साथियों ध्यान रखना होगा, जो इंडक्टेंस है, इंडक्टेंस को एल द्वारा डिनोट किया जाता है और इसका मात्रक आपको हमने पहले ही बताया था हेनरी होता है। ठीक है साथियों, अब इंडक्टेंस का जो फॉर्मूला है वो हम ज्ञात करेंगे कि इंडक्टेंस का फॉर्मूला किस प्रकार से ज्ञात होता है। फॉर्मूला एल बराबर एन फाई बटा आई। एल बराबर, एल क्या है? इंडक्टेंस है, प्रेरकत्व है। एन क्या है? नंबर ऑफ टर्न, टर्नों की संख्या है। फाई क्या है? यह फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स का मान है। और आई क्या है? विद्युत धारा का मान है। तो लिख लीजिए एल क्या है? इंडक्टेंस। ये ध्यान से लिखना होगा। इसके बाद इसके आगे जस्ट आगे हम क्या करेंगे, एक इसके ऊपर बेस्ड न्यूमेरिकल करेंगे, तो आपको ये इन मानों का पता होना जरूरी है कि ये क्या क्या है, क्या लिखे हुए हैं। एन क्या है, जो एन हमें दिखाई दे रहा है, एन नंबर ऑफ टर्न, ठीक है, टर्नों की संख्या। और इसके बाद फाई दिखाई दे रही है, क्या है? यह चुंबकीय फ्लक्स है। ठीक है साथियों, इसके बाद आई क्या है? आई है विद्युत धारा। तो हमें फॉर्मूले के बारे में हमने देख लिया, इंडक्टेंस के बारे में हमने देख लिया। अब क्या करेंगे, इसके ऊपर जो बेस न्यूमेरिकल है इसके ऊपर, इसके बारे में अब हम देखेंगे कि वो किस प्रकार से ज्ञात होगा। अब बेस न्यूमेरिकल करेंगे इसके बारे में कि इंडक्टेंस इसका फॉर्मूला हमने देखा था, अब हम करेंगे इसके ऊपर बेस्ड न्यूमेरिकल, वो किस प्रकार से होगा। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन क्या है, जब एक कुंडली एक मिली एम्पेयर की धारा, जब एक कुंडली में कुंडली में एक मिली एम्पेयर की धारा प्रवाहित की जाए तो इसके साथ पांच माइक्रोवेबर का चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न हो जाता है, तो कुंडली का प्रेरकत्व का मान क्या होगा जबकि यहां n बराबर 20 दिया हो। यह हमारे पास क्वेश्चन है। क्या क्या हमारे पास दिया हुआ है, एक मिली एम्पियर, ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, पांच माइक्रोवेबर, ठीक है साथियों, n बराबर 20, ये तीनों चीज दी हुई है। तो सबसे पहले रखेंगे फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या है? एल बराबर एन फाई बटा आई। ठीक है साथियों, मैंने अभी अभी आपको बताया था कि एन क्या है। सबसे पहले अलग अलग मान रख लीजिए। एन बराबर हमारे पास 20 दिए हुए हैं। ठीक है साथियों, फाई बराबर तो चुंबकीय फ्लक्स का मान, चुंबकीय फ्लक्स फाई का मान कितना दिया है? 5 माइक्रोवेबर। ठीक है साथियों, आई का मान हमने कितना दिया है इसमें क्वेश्चन में? 1 मिली एम्पियर। ठीक है साथियों, और करना क्या है? एल बराबर हमें ज्ञात करना है, तो रख लीजिए फॉर्मूले में और इसको पुट करके इसका मान निकालेंगे किस प्रकार से होगा। तो एल बराबर एन कितना निकाल दिया हुआ है? 20, 20 इंटू तो चुंबकीय फ्लक्स का मान फाई का मान कितना दिया है? 5 माइक्रोवेबर, और चुंबकीय फ्लक्स को वेबर में हम ज्ञात करते हैं तो वेबर हो गया, तो 5 माइक्रोवेबर, माइक्रो का मतलब 10 की पावर माइनस छह। ठीक है साथियों, यहां हमें ध्यान रखना होगा 5 इंटू दस की पावर माइनस छह होगा यहां। ठीक है साथियों, आई का मान कितना दिया हुआ है? धारा, विद्युत धारा 1 मिली एम्पियर, यहां 1, और जो मिली का मान है, मिली का मान कितना होता है? 10 की पावर माइनस तीन, तो इसे यहां इस प्रकार से लिख लीजिए 10 की पावर माइनस तीन, इसको यहां इस प्रकार से लिख सकते हैं 5 इंटू दस की पावर माइनस छह, और इसको यहां इस प्रकार एक इंटू दस की पावर माइनस तीन, ये इसको यहां इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। ठीक है साथियों, ये अभी तक आपको समझ में आया होगा किस प्रकार से हुआ। करेंगे क्या आगे, एल बराबर यहां 10 की पावर माइनस छह दिखाई दे रही है और यहां 10 की पावर माइनस तीन दिखाई दे रही है, इसको काटेंगे तो यहां जो मान होगा वो कितना होगा? 10 की पावर माइनस तीन। ठीक है साथियों, अब ये किस प्रकार से होगा? 20 इंटू पांच इंटू दस की पावर माइनस तीन, आपको ये दिखाई दे रहा होगा। अब क्या करेंगे, एल बराबर बीस से पंजो सौ होता है, ठीक है साथियों, इंटू दस की पावर माइनस तीन। और हमें साथियों पता है जो दस की पावर तीन है वो मिली होती है, तो सौ मिली हेनरी, इसका उत्तर क्या हुआ? सौ मिली हेनरी। अगर हम इसके इसको हेनरी में निकालना चाहिए तो क्या होगा, इसको हजार से इसमें भाग देंगे हजार का, तो इसका मान कितना आएगा, जीरो पॉइंट एक हेनरी इसका उत्तर आएगा। अगर हेनरी में निकालना चाहे तो इसमें हजार का भाग देंगे, अगर मिली हेनरी रखना चाहे तो इसका मान सौ दस की पावर माइनस तीन का मतलब मिली हेनरी यहां इसका मान हो जाएगा। ठीक है साथियों, ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। ये जो फॉर्मूला हमने रखा था इस, उसके ऊपर एक बेस न्यूमेरिकल हमने किया है, आराम से ये क्वेश्चन समझ में आएगा। अगर ये क्वेश्चन नहीं समझ में आया है तो क्वेश्चन को रिवाइंड करके फिर से देख ले किस प्रकार से हुआ है। ठीक है, अब आगे पढ़ते हैं कि इंडक्टर है, इंडक्टर है वो आगे श्रेणी और समांतर क्रम में किस प्रकार से काम आता है। तो हम देखेंगे इंडक्टर के श्रेणी और समांतर क्रम। क्या करेंगे, इंडक्टर के श्रेणी व समांतर क्रम। ठीक है साथियों, यह किस प्रकार से होंगे। अब हमें क्या करना है, इंडक्टर में दोनों को मान, दो क्रम है हमारे पास, ये श्रेणी क्रम, ये समांतर क्रम। मान लीजिए ये है श्रेणी क्रम। ठीक है साथियों, श्रेणी क्रम में क्या करेंगे, इसको इस प्रकार से रखेंगे। ठीक है, L one, L two, L three, तो इसका मान क्या हो जाएगा श्रेणी क्रम में, L T N total inductor का मान बराबर L one plus L two plus L three. साथियों ये क्या हुआ, श्रेणी क्रम हुआ। ठीक है साथियों, यदि इसी को हम समांतर क्रम में करें तो किस प्रकार से करेंगे, इस प्रकार से। ये क्या है, समांतर क्रम है। हो क्या गया, L one, L two, L three, और इसको रखेंगे किस प्रकार से, एक बट्टा एल टी बराबर एक बट्टा एल वन प्लस एक बट्टा एल टू प्लस एक बट्टा एल थ्री। तो इस प्रकार से इसे समांतर क्रम में रख देंगे। साथ ही ये समझ में आया होगा किस प्रकार से हो रहा है। जो टोटल मान है समांतर क्रम का एक बट्टा में आ जाएगा और जो श्रेणी क्रम का जो टोटल मान है वो L one, L two, L three में आ जाएगा। यह हुआ इंडक्टर के अंदर श्रेणी और समांतर क्रम। अब हम पढ़ेंगे इंडक्टिव रिएक्टेंस के बारे में। क्या पढ़ने जा रहे हैं, इंडक्टिव रिएक्टेंस के बारे में।
इंडक्टिव रिएक्टेंस को क्या बोलते हैं? Inductive reactance, inductive reactance, reactance क्या करता है? बाधा उत्पन्न करता है। किसमें करता है? इंडक्टिव। इंडक्टिव क्या चीज है? चाहे कुंडली मान लीजिए चाहे चौक मान लीजिए, इसमें बाधा उत्पन्न वाले करने वाले कारक को इंडक्टिव रिएक्टेंस बोलते हैं। तो इससे हम प्रेरणीय प्रतिघात भी बोलते हैं। इंडक्टिव रिएक्टेंस को क्या बोलते हैं हम? प्रेरणीय प्रतिघात। ठीक है साथियों, इसको हम एक्स एल द्वारा डिनोट करते हैं। इंडक्टिव रिएक्टेंस को एक्स एल द्वारा डिनोट करते हैं। और इसका मात्रक क्या होता है साथियों, ये ध्यान रखना होगा कि इंडक्टिव रिएक्टेंस का मात्रक ओम होता है। इसका मात्रक क्या होता है? ओम होता है। तो इस बात को हमें ध्यान रखना होगा कि इसका मात्रक क्या होगा, इसका मात्रक ओम होगा। अब क्या करेंगे, इसको फॉर्मूले में किस प्रकार से रखेंगे वो देखना होगा हमें। एक्स एल बराबर ओमेगा एल, सबसे पहले यह ध्यान रखना होगा हमें। और जो ओमेगा का मान है वो क्या होता है, ओमेगा का मान इधर यहां रख लीजिए, ओमेगा बराबर टू पाई एफ होता है। ठीक है साथियों, यह ध्यान में आया होगा कि ओमेगा का जो मान है वो टू पाई एफ है। अब हम क्या करेंगे, फॉर्मूले में रखेंगे एक्स एल बराबर, यहां ओमेगा का मान कितना है, two pi F, two pi F, और एल यहां पर पहले से दिया हुआ है, तो इसका जो फॉर्मूला बना एक्स एल बराबर टू पाई एल। इसका मतलब क्या हुआ कि जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है वो फ्रीक्वेंसी के समानुपाती है, जो हमें आप यहां पर दिखाई दे रहा है। ठीक है साथियों, अब क्या करेंगे हम, मान लीजिए फ्रीक्वेंसी का मान बढ़ाएंगे तो यहां एक्स एल, एक्स एल का मान भी बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि फ्रीक्वेंसी क्या इसके समानुपाती है। यदि फ्रीक्वेंसी का मान हम जीरो रखें तो एक्स एल का मान भी जीरो होगा। तो इस ये यदि फ्रीक्वेंसी का मान जीरो रखे तो एक्स एल इंडक्टिव रिएक्टेंस का मान भी जीरो होगा, और इस अवस्था को हम क्या बोलेंगे, शॉर्ट सर्किट अवस्था।
ठीक है साथियों, अब क्या करेंगे, यदि फ्रीक्वेंसी का मान कम हो तो एक्सएल का मान, हमें पता है कि एक्सएल का मान कम ही होगा क्योंकि ये इसके समानुपात में है जो हमें यहां दिखाई दे रहा है। ठीक है साथियों, तो इसमें क्या करेंगे हम अब, इसमें यदि फ्रीक्वेंसी का मान अनंत रखे तो एक्सएल का मान भी अनंत होगा। ठीक है साथियों, इस अवस्था को हम बोलेंगे क्या, इस अवस्था को हम ओपन सर्किट अवस्था बोलेंगे। तो साथियों ये हुआ कैसे, एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं कि फ्रीक्वेंसी है वो एक्सएल के समानुपाती होती है, इंडक्टिव रिएक्टेंस के फ्रीक्वेंसी समानुपाती है। जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी का मान बढ़ता जाएगा इंडक्टिव रिएक्टेंस का मान बढ़ता जाएगा, जैसे इंडक्टिव रिएक्टेंस का मान घटता है फ्रीक्वेंसी का मान घटता है। यदि फ्रीक्वेंसी का मान जीरो हो तो एक्सएल का मान भी जीरो होगा और इस अवस्था को हम शॉर्ट सर्किट अवस्था कहेंगे। यदि फ्रीक्वेंसी का मान अनंत है तो हमें पता है एक्सएल का मान भी अनंत होगा और इस अवस्था को हम क्या कहेंगे, ओपन सर्किट टेस्ट कहेंगे, ओपन सर्किट अवस्था, सॉरी टेस्ट नहीं अवस्था कहेंगे। तो आज हमने इसके बारे में पढ़ा है। इसके बाद कल मिलते हैं एक बार फिर से नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.